श्री गणेशाय नमः। शांताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिहृदयनिगम्यं वंदे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं। प्रहलाद नारद पराशर पुंडरीक व्यासाम्बरी शुक शौनक भीष्म दालभ्यान रुक्मांगदार्जुन वशिष्ठ विभीषण आदीन पुण्यानी मान परम भागवतान स्मरामि। शुरू करते हैं Bhaktmaal का। सिक्सटी नाइन्थ छप्पे हम लोग पढ़ेंगे। पिछली वीडियो में हम लोग ने पद्मनाभ जी के बारे में पढ़ा था, जो अड़सठवां छप्पे था। उनहत्तर छप्पे अब आएगा, जिसमें हम लोग श्री तत्वा जी और श्री जीव जी के बारे में पढ़ेंगे। तत्वा जीवा दक्षिण देश वंशोधर राजत विदित, भक्ति सुधा जल समुद्र भय बेलावली गाड़ी, पूरब जा ज्यो रीति प्रीति उत्तरोत्तर बाड़ी। रघुकुल सदृश स्वभाव शिष्ट गुण सदा धर्मरत, सूर धीर उदार दया पर दक्ष अनन्य व्रत, पदम खंड पद्मा पद्धति प्रफुल्लित कर सविता उदित, तत्वा जीवा दक्षिण देश वंशोधर राजत विदित। परम भक्त श्री तत्वाजी एवं श्री जीवाजी दक्षिण देश के निवासी थे। कौन से देश के थे? दक्षिण देश देश के थे। ये अपने वंश का उद्धार करने वाले तथा जगत प्रसिद्ध संत हुए। इनका सुयश आज भी संत समाज में सुशोभित है। ये दोनों भक्ति रूपी अमृत में जल के समुद्र के दो दृढ़ किनारे थे। पूर्वाचार्यों की भांति श्री संत भगवंत के प्रति इनकी प्रीति रीति भी दोपहर के बाद पूर्व की दिशा की ओर जाने वाली छाया की तरह उत्तरोत्तर बढ़ने वाली थी। इनका स्वभाव रघुवंशियों के समान था। ये सज्जनों के गुणों को धारण करते थे, सदैव धर्म में लगे रहने वाले तथा बड़े ही शूर, धीर, उदार, दयालु, प्रवीण तथा इष्ट में अनन्य निष्ठा रखने वाले थे। ये श्री संप्रदाय रूपी कमल वन को प्रफुल्लित करने के लिए वैष्णव जगत में सूर्य रूप उदित हुए। अब इसमें जो वंशोधर आया है उसके लिए लिखा है, वैष्णवी, वैष्णव की 21 पीढ़ी का उद्धार हो जाता है। तो ये इन लोगों को क्यों कहा गया वंशोधर? क्योंकि वैष्णव की 21 पीढ़ी का उद्धार हो जाता है। यथा श्री नरसिंह भगवान का श्री प्रहलाद जी के प्रति वाक्य यहाँ पे दिया हुआ है भागवत का श्लोक। और भी आगे लिखा है, सो कुल धन्य उमा सुनु जगत पूज्य सुपुनीत, श्री रघुवीर परायण जेहि नर उपज विनीत।
और आगे लिखा है, प्रेम सदा बड़िबो करे, जो शशि कला सुवेश, पे पूनो यामे नहीं, ताते कबहू न शेष। छिन ही चढ़े छिन उतरे सो तो प्रेम ना होए, अघट प्रेम पिंजर बसे, प्रेम कहावे सोए। रघुकुल सदृश स्वभाव के लिए इसके लिए क्या लिखा है कि रघुवंश रघुवंश कर सहज कर स्वभाव, मन कुपंथ पग धरे न काऊ। मोहि अतिशय प्रीति मन केरी, जेहि सपने हूँ पर नारी न हेरी। जिनके लहई न रिपु रन पीठी, नहीं पावही परितय मन दीठी। ये सब रामचरित मानस की चौपाइयाँ दी हुई हैं। मंगन लहई न जिनके नाही, ते नरवर थोरे जगमाही। कहाँ सुभाऊ न कुल ही प्रशंसी, कालहु डरे ना रन रघुवंशी। रघुकुल रीति सदा चली आई, प्राण जाई परु वचन न जाई। ये सब किसके लिए लिखा था? रघुकुल सदृश स्वभाव के लिए लिखा था। इनका ऐसा स्वभाव था, रघुकुल का ऐसा स्वभाव है ना, वैसा ही इनका भी था। आगे प्रियादास जी की कुछ कवित दिए हुए हैं, उसको पढ़ते हैं। तत्वा जीवा भाई उभे, विप्र साधु सेवा, पन भन धरी बात ताते शिष्य नहीं भये हैं। श्री तत्वा जी और श्री जीवा जी दोनों भाई भाई थे, जाति के ब्राह्मण थे। इन दोनों ने साधु सेवा का प्रण लिया था, परंतु मन में एक बात सोच रखे थे, अतः किसी के शिष्य नहीं हुए थे। अभी तक किसी के शिष्य नहीं हुए थे, साधु सेवा करते थे। ठीक है, गाड़ियों एक ठूंठ द्वार होए अहो हरि, डार संत चरणामृत को लेके डारी दए हैं। वह बात यह थी कि जिस संत के चरणामृत से सिंचन करने से सूखा वृक्ष हरा भरा हो जाएगा, उसी से मंत्र दीक्षा लेंगे। तो इनका प्रण क्या था कि जिससे सूखा, जिनके चरणामृत से सूखा वृक्ष जो है वह हरा भरा हो जाएगा, हम उन्हीं से दीक्षा लेंगे। ठीक है, अपने इस निश्चय के अनुसार सदगुरु की खोज के लिए इन्होंने द्वार पर एक ठूंठ गाड़ रखा था और जो भी संत आते उनकी सेवा करते और उनका चरण चरणामृत लेकर उस ठूंठ पर डाल देते और बड़े कुतूहल पूर्वक देखते हैं कि उसकी डाल हरी हुई कि नहीं। जब ही हरित देखो ताको गुरु करी लेखें, आए श्री कबीर पूजी आस पाव लए हैं। ऐसे ही करते हुए बहुत दिन बीत गए। संयोग से एक बार इनके यहाँ श्री कबीर दास जी आए। इन लोगों की आशा पूर्ण हो गई। दोनों ने नीरस हृदय को सरस करने में समर्थ श्री कबीरदास जी के चरणों में पढ़कर प्रणाम किया और दीक्षा के लिए प्रार्थना की।
ठीक है। नीठ नीठ नाम दियो दियो परिचाय धाम, काम को होए जो पे आवो कहीं गए हैं। श्री कबीरदास जी ने बड़ी कठिनताई से इन्हें भगवान नाम का उपदेश किया, साथ ही अपने निवास स्थान काशी का पता बताया और कहा कि यदि कोई आवश्यक काम पड़े तो आकर हमें सूचित करना। यह कहकर श्री कबीरदास जी वहाँ से चले आए। ठीक है। काना कानी भई द्विज, जानी जाती गई पाती, न्यारी करी दई को बेटी नहीं लेते हैं। श्री तत्वा श्री जीवा जी के श्री कबीरदास जी से दीक्षा लेने के अनंतर गाँव के ब्राह्मणों में कानाफूसी प्रारंभ हो गई। उन ब्राह्मणों ने यही समझा कि इनकी तो जाति ही नष्ट हो गई। फिर तो सबने सलाह करके इनको अपने खान पान की पंक्ति से बहिष्कृत कर दिया और इनकी कन्या अपने पुत्र से विवाह करने को तैयार कोई नहीं हुआ। तो कबीरदास जी ने इन्होंने दीक्षा ले ली तो लोग जो है ऐसा करने लगे। चलियो एक काशी जहाँ बसत कबीर धीर, जाए कही पीर जब पूछो कौन हेत है। तब दोनों भाइयों में से एक काशी को गया जहाँ पर कि परम धीर संत श्री कबीरदास जी निवास करते थे। एक गया काशी में। वहाँ पहुँचने पर जब श्री कबीरदास जी ने पूछा कि किस कारण से आए हो, तब इन्होंने सब बात कही। दो तुम भाई करो, आपू में सगाई हुए, भक्ति सरसाई न घटाए चित्त चेत है। श्री कबीरदास जी ने सोच विचार कर कहा कि तुम दोनों भाई आपस में ही सगाई की चर्चा अर्थात तुम दोनों के एक एक कन्या और एक एक पुत्र विवाह के योग्य हुए हैं तो आपस में ही विवाह की बात कर लो। इससे तुम्हारी न्यूनता नहीं होगी, बल्कि भक्ति की वृद्धि होगी। तो कबीरदास जी ने ऐसा बताया। आए वह करी परी, ज्ञाति खर भरी कहें, कहा उर धरी, कछु मति हूँ अचेत है। फिर तो घर आकर उन्होंने वैसा ही विचार व्यक्त किया। यह देख सुनकर जाति बिरादरी वाले वालों में बड़ी खलबली पड़ गई। लोग आपस में कहने लगे कि इन लोगों ने मन में विच, क्या विचार किया है। जान पड़ता है कि इनकी बुद्धि भ्रमित हो गई है। करे यही बात हमें और ना सुहात आए, सबे हा हा खात यह छाड़ी हट दीजिए। श्री तत्वाजी जीवा जी ने कहा कि हम तो ऐसा ही करेंगे, हमें अब और दूसरी दूसरी बात अच्छी ही नहीं लगती है। इन लोगों को अपने निश्चय में दृढ़ देखकर जाति बिरादरी के सभी लोग इनके पास आकर हा हा खार हा हा खाकर अनुनय विनय पूर्वक कहने लगे कि आप लोग अपना हट छोड़ दीजिए। लोग फिर कहने लगे कि आप लोग अपना हट छोड़ दीजिए।
पूछी बे को फेरी गए, करो ब्याह जोपे नए, दंड करी नाना भांति भक्ति दृढ़ कीजिए। हम आपको अपनी पंक्ति में लेने तथा पुत्र और पुत्रियों का अपने कुल गोत्र में विवाह करने कराने का वचन देते हैं। तब एक भाई पुनः श्री कबीरदास जी से पूछने को काशी गया। तब श्री कबीरदास जी ने कहा कि यदि वे लोग झुक रहे हैं तो उन्हें अपनी करनी के लिए अनेक प्रकार से दंडित करो। दंड यह कि प्रतिज्ञापूर्वक शर्तनामा लिखवाकर सबको भक्ति पथ में दृढ़ कीजिए, फिर वह जैसे कहें वैसा ही विवाह कीजिए। तो क्या कहा? दंड क्या बताया कि प्रतिज्ञापूर्वक शर्तनामा लिखवाकर सबको भक्ति पथ में दृढ़ कीजिए कि तुम लोग अब आज से भक्ति करोगे, फिर वह जैसे कहें वैसा ही विवाह कीजिए। तब दई सुतालई पाती में प्रसन्न हुए, के पाती हरि भक्ति निसो सदा मति भीजिए। श्री गुरुदेव जी की आज्ञा अनुसार सभी कुल कुटुंबियों को भक्ति में आरूढ़ करके तब इन्होंने अपनी कन्याएँ उन्हें दी और उनकी कन्याओं से अपने पुत्रों का विवाह किया। उन लोगों ने भी प्रसन्न होकर इन्हें अपनी पंक्ति में मिला लिया। परंतु ये लोग तो व्यवहारिक दृष्टि से जाति बिरादरी की, जाति बिरादरी वालों की पंक्ति में मिल जाने पर भी हृदय से हरि भक्ति में ही अपना जाति पांति का संबंध रखते थे, हृदय से भगवान में संबंध रखते थे और उन्हीं के प्रसंग में, उन्हीं और उन्हीं के प्रेम में इनकी बुद्धि सदा सराबोर रहती थी। तो भगवान के प्रेम में और जाति में रहती थी, ये सबसे इन्होंने व्यवहारिक दृष्टि से ऐसा किया था। विमुख समूह देखी, सम्मुख बड़ाई करें, धरे ही मांझ कहें, पन पर रीझिए। श्री तत्वा जीवा जी की दृढ़ गुरु निष्ठा एवं संतों के प्रति सद्भाव देखकर विमुख लोग भी इनके सम्मुख ही बड़ी बड़ाई करते और कहते कि हम लोग आपके दृढ़ प्रण पर रीझ गए हैं और अब हम लोग भी इसी प्रकार का दृढ़ भाव हृदय में धारण करेंगे। कुछ थोड़ा सा विशेष चरित्र लिखा है, उसको पढ़ लेते हैं। लिखा है कि एक मौन व्रती महात्मा ने मौन व्रत खोलने के निमित्त श्री तत्वा जीवा जी से संत सेवा के लिए पाँच हज़ार रुपये की व्यवस्था करने के लिए कहा। उन्होंने घर की सारी संपत्ति एवं पत्नी के आभूषण बेचकर चार हज़ार रुपये एकत्रित किए तथा एक हज़ार रुपये कर्ज लेकर पाँच हज़ार रुपये दिए। उसी समय इनके कन्या की विदाई का अवसर आया। तब श्री ठाकुर जी ने स्वप्न आदेश देकर भूगर्भ का धन बताकर लाज बचाई। एक भूमि में धन गड़ा हुआ था, ये स्वप्न आदेश देकर भगवान ने बताया कि वहाँ से धन ले लो और फिर भगवान ने ये लाज वहाँ से बताई, बचाई जब कन्या की विदाई करनी थी तब। एक शैव राजा ने श्री शिव जी को प्रसन्न करने के लिए बहुत बड़ा यज्ञ किया, जिसमें ब्राह्मणों को लाखों रुपये का दान दिया, दान किया। लेकिन श्री तत्वा जीव, जीवा जी ने दान नहीं लिया और बोले, दयो राम को ले ही हम, आशा करे ना अन्य, लाख लाख सम दे तजी, राखे भक्ति अनन्य। उन्होंने ऐसा कहा।
इसका अर्थ आशा है समझ में आ ही गया होगा। अगली वीडियो में हम लोग श्री माधव दास जी के बारे में पढ़ेंगे, जो विशेष चरित्र होगा और अधिक होगा। उसके बाद श्री रघुनाथ दास गोस्वामी जी के बारे में पढ़ेंगे। ये वीडियो यहीं पे समाप्त होती है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।